नमस्कार दूस्तों स्वागत यापका फार्मा रोक्स की यूटूब एज्यूगेस्टन चनल में तो आज की वडियो लेक्चर में हम ऐसे हल प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जैसे की तवचा पर छोटे-छोटे पानी से बरे दाने हो जाते हैं या फिर तवचा पर पित्ती, छाले या फिर फूंसियों के इस तरह से निसान देखने को मिल रहे है तीसरा प्रॉब्लेम हम देखे, तो आपको वहाँ पे काफी ज़्यादा तेज खुजली होती या फिर बहुत ज़्यादा खुजली होती है फिर रात को ये जो खुजली है वो काफी ज़्यादा परेशन करते हैं तो चलिए सिखते हैं detail में scabies के बीमारी के बारे में और ये जो सब अलग-अलग topic से वो हम cover करेंगे तो सबसे पहले सरुवात करते हैं basic से कि ये बीमारी क्या है तो scabies को हिंदी में हम खाज गएते हैं और ये जो बीमारी होने का जो कोई reason है तो एक परजी वी है कि जिसका नाम है सरकॉप्टस scabby करके तो ये जो किटानू है उसके infection के करन ये problem होती है और सारेरिक संपर्ख से एक सरे दूसरे विक्ति तक ये फैलता है तो यहाँ पर हम ये वो किटानू देख सकते हैं pick के अंदर फिर इसके बारे में कुछ और detail जाने तो ये किटानू आठ पैर वाले परजी भी होते हैं और ये बहुत छोटे होते हैं और तवचा को खोदते रहते हैं जिससे तेज खुजली होती है यहाँ पर आप देख रहे हैं डायाग्राम के अंदर तो ये जो किटानू है ये जो परजी भी है इस तरह से क्या करते हैं कि आपके skin के अंदर जो दिर दिरे enter होना सुरू हो जाते हैं और तो अच्छा को खोदने लगते हैं तो ये जो पूरा tunnel create करते हैं और वहाँ पर वो अपने eggs भी रखते हैं उनका multiplication भी होने लगता है और ये इसके कारण जो हो आपको काफी ज़्यदा खुजली होने लगती है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं ये जो किटानू है कि जिसको हम parasite भी कहते हैं तो sarcoptis, cabivar, hominis, mite है कि जो specially tunnel create करता है skin के नीचे और जिसके करन ये problem जो होती है तो यहाँ पर आप देखो कि इस तरह से जब ये tunnel बनाता है जो तौचा को खोदते हैं तो जो उपरी layer होता है इस तरह से वहाँ पर ये च्छाले देखने को मिलते हैं कि जिसको हम scabies के निसान भी कह सकते हैं तो उसके कुछ हम प्रकार देखे, types देखे तो crusted एक है, norwegian जिसको का जाता है ये वाले diagram में देख रहे हैं इस तरह से पहले वाले फिर second में देखे, उस तरह से ये हो गए आपका, nodular जैसा हो गया, bulus हो गया और fourth हम देखे तो ये आपके scalp के अंदर हो रहे हैं, तो ये चार main types से scabies के, तो यहाँ पे मैं वीडियो के बेच में बताना चाओगा कि ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सिखना अचा लगता है, उनके उपचार के बारे में सिखना अचा लगता है तो scabies mite के करन ये problem होती है, और वो mite क्या करते कि दिरे दिरे अपने eggs भी रखते हैं और उनका multiplication होता है symptoms हम देखे, तो काफी ज़्यादा तेज खुजली होती है, pimple जैसे races बनते हैं, blisters, वहाँ आपको scratch करने का फिल होता है और सरीर के अलग-अलग parts पे ये develop होने लगते हैं, तो जो scabies की खुजली है वो उंगलियों के बीच में, बगल में, कमर के आसपास, कलायों के अंदरुनी बाग, भित्री कौनियों पर या फिर प्यारों के तलवों पर तेज खुजली जो हो scabies की हो सकती है, तो ये उसके सकता है, तो इसका निदान कैसे हो सकता है, तो जैसे कि आप यहाँ पर देखो कि स्कीन को चेक किया जाता है, तो ये जो एक bump जीसा देखने को मिल रहा है, और इसके नीचे जो हो scabies के might हो सकते हैं, जो एक tunnel बना रहा है वहाँ पर तवचा को खोद रहा है, तो और detail में जा के cellist है, वो dermatoscopy test कर सकते हैं, फिर अब समझते हैं उसके treatment के options, तो टॉपिकल treatment मलब के directly जहाँ पर ये problem हुई है, वहाँ पर आप किसी चीज़ को लगाते हैं, जैसे कि cream है, lotion वगिरा है, emulsion से, ointment है, तो ये सब directly वो affected area पर लगाने होते हैं, और oral medications के हम बात करें, तो ये पाइला option है, permetrin की जो cream आती है, permet करके उसका एक brand आप देख सकते हैं, तो ये जो cream है, वो आपको वहाँ पे दिन में 2 या 3 बार जो लगाना चाहिए, रात को भी उसको लगा सकते हैं, फिर अगर आपको cream suit नहीं हो रही, तो उसी का lotion भी available है, या पे आप देख सकते हैं, scabby guard करके ही नाम दिया है, उसका specialist scabby में ही यूज किया जाता है, तो ये lotion भी दिन में 2 या 3 बार लगा सकते हैं, तिसरा option हम देखें, तो डर्बेक M करके जो है वो emulsion है, कि जिसके अंदर 0.5% रहता है, meletheon, कि ये भी काफी effective सा भी दोता है, scabby इसको treat करने के लिए, जो अथा option यहाँ पे हम देखें, तो benzyl benzoate का ये एक preparation रहती है, 25% weight by volume के अंदर आप देख सकते हैं, उसकी strength, तो ये जो product है, वो दिन में 2 या 3 बार जो लगाई जाती है, affected area में, तो फिर से मैं reminder देना चा सकते हैं, तो order place करने के लिए, ये number पे आप हमें whatsapp कर सकते हैं, या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगे, पांचवा option हम देखें, तो वो है ivermectin का, कि जो एक anti-parasitic medication है, तो उसका जो dose रहता है, खासकर 200 microgram per kg per day के इसाप से रहता है, तो patient का जो weight होता है, उसके इसाप से dose calculation करके, proper dose prescribe किया जाता है, छटा option देखें कि आपको, बालों में भी ये हो रहा है, scabase dose वक ये ivermectin का, sample available रहता है, 0.5% weight by volume की strength में, जैसे आपको specially hair wash करने रहते हैं, ये sample को use करके, साथ वा option है, thai bandazole के ointment का, कि दिन में दो या तीन बार जहे होए apply कर सकते हैं, फिर parmetrin का swap आता है, कि साबुन से आप नहा सकते हैं, speciale की जिससे, scabase का problem देरे-देरे solve होने लगेगा, 9th option हम देखिए, तो albendazole की जो tablets आते हैं, अब ये oral के जो option है, oral tablets के कुछ, तो 400 mg per day के इस आप से दिया जाता है, 3 दिन के लिए, week 1 and week 2 के लिए, तो मलब कि week 1 में आप 3 दिन लेते हैं, और week 2 में उसको 3 दिन ली जाती है, next देखिए तो Mabendazole का option है, यहाप आप देख सकते हैं, Mabendazole के tablet, 100 mg के strength में रहते हैं, Mabex जो उसका brand है, Cipla manufacture करती है, और यहाप अलbendazole का हमने देखा, Cadillac product की 400 mg में है, तो 100 mg दिया जाता है, 2 times a day for week 1 and week 2, तो यह हिसाब से दिया जाता है कि 100 mg, तो एक tablet सुबह हो गई, एक tablet रात को हो गई, दो डोस के बीच में at least 8 गंटे का time interval, और week 1 के लिए इसको follow किया जाएगा, और also for week 2, 11th option हम देखे तो जो antihistamine के रहेंगे, कि अगर itching काफी ज़्यादा हो रही है, तो वो itching को कम करने के लिए, लॉराटइन की जो tablets है, 10 mg की strength के अंदर लॉराटइन करके, कि जो supply उसको बनाती है, और उसका जो dose रहता है, एक या दो tablet per day, या फिर allegra के जो tablet है, facts of inadine, उसके अंदर जो salt content है, वो भी patient यूज कर सकते कर काफी ज़्यादा itching आपको, हो रहते हैं, जिसका dose रहता है, एक या दो tablet per day, तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगागा, कि यहाँ पर आप क्लिक करके, मेरा ये वीडियो देख सकते कि, जहाँ पर मैंने ये वीडियो बीमारी के बारे में बहुत अच्छे से detail में आपको समझाया है, तो चैनल को subscribe करें, good luck and all the time.